भारत में कोरोना वाइरस की नई वेरियंट एकसी का पहला मामला मुंबई में मिला ओमिग्रोंड के एकसी के अलावा कप्पा वेरियंट का भी एक केस सामने आया है जिन 306 नमूनों का परेक्शन किया गया था उनमें से 230 मुंबई के निवासी है राष्ट्यवादी कॉंग्रेस पाटी के अद्यग शरत पवार ने बुद्वार को प्रधान मंत्री निरिन मोदी से संसर्म मुलाकाद की मुलाकाद के दोरान शरत पवार ने पीम मोदी के सामने शिफशेना रेता और राजेसभा सांसर संजेराउती खिलाफ हुए ED की कारवाई का मुद्धा भी उठाया उन्होंने सवाल की कि क्या संजे रावत पर इसलिए कारवाई की जा रही है क्योंकि ये सरकार के खिलाप आवाज उठाते हैं गोरपूर मंदिर के सुरक्षा में तैनाथ सिपाईयों पर हमला करने का आरोपी एहमद मुर्तजा अबासी के तार देवबंद से जुड़ रहे है सूचरा पर ATS ने देवबंद पहुचकर एक संदेग दी यूवत को हिरासत में लिया वही मुर्तजा के तार देवबंद से जुड़े होने के बाद पश्चिमी यूपी में खूफी एजंसिया अलेट हो गई है अमिशा ने कहा कि इस बिल को लाने का मकसद साइंटिफिक एविडेंस को मजबूत करने का है और इस से जुड़ा सारा रिकॉर्ड पुलिस के पास नहीं बलकि NCRB यानी National Crime Record ब्यूरो के पास रहेगा पाकिस्तान में इमरान खान प्रदानमंदी का पद गवा चुके हैं अब वे चुनाव में लोगों की सहानबूती बटोरनी की जुगत लगा रहे हैं राजनीती के एक्सपर्ट का मानना है कि यदि इस चुनाव में इमरान खान को सत्ता नहीं मिली तो उन्हें सजा जरूर मिलेगी रूपी यूनियन कई रूसी नेता और अधिकारियों पर प्रतिबंद लगाने के बाद रूस के राष्टपती पुतिंग की बेटियों पर भी प्रतिबंद लगा सकती हैं यू और अमेरिकी अधिकारी इस हफते प्रतिबंदों की गोशना भी कर सकते हैं पैट कैमिन्स ने सिर्क 15 गेंदो पर बिना आउट हुए 6 छको और 4 चौको से 56 रन बनाए लेकिन इतिहास वो काफी पहले ही रच चुके थे और अगर सूरे कुमार का पैर कैच लेने के दौरान बाउंडरी से छू जाता तो कमिन्स पिछले 16 साल से आईपियल का सबसे तेज शतक जड़ देते सिर्फ 13 गेंदो पर ही जोस बटलर ने बैंगलोर के खिलाफ नाबाद सब्तर रन बनाए उनकी इस पारी में कोई चौका नहीं था आईपियल में ये सबसे बड़ी पारी थी जिसमें कोई भी चौका शामिल नहीं था इससे पहले नितीश राना ने बिना कोई चौका लगाया एक पासट रन ने भी इसी मुद्दे पर सवाल खड़े की हैं एक इंटर्विव में अनराडा ने कहा कि वो भारत में जिस तरह लाउट स्पीकर पर आजान होती है वैसा दुनिया में किसी पोने में नहीं होता उनका कहना था कि जब मुस्लिम देशों में ऐसा नहीं होता तो हिंदुस्ता में यह सब क्यों हो रहा है समंता रूत प्रभू ने शोचल मीडिया पर अपने एक्स हस्बेंड नागा चेतन्य की एक पोटो शेयर की है एक्ट्रस ने इंस्ट्रग्राम स्टोरी पर अपनी फिल्म मजीली के तीन साल पूरे होने पर फिल्म का एक पोश्टो शेयर किया है तेलगु भाशा की रोमेंटिक स्पोट्स फिल्म में सामन था और चेतन्य ने लीड रोल प्ले किया था पिछले 5 अप्रेल 2019 को रिलीज हुई थी शादी के बाद दोनों एक ही साथ इस फिल्म में नजर आये थे